किसी भी business को overall safeguard करने के लिए intellectual property rights कितना vital role play करता ही अपने last video में देखा कोई आपको अपने business का trademark registration कराने के लिए बोल रहा है इसलिए आप मत कराइए मैं आपको 10 reasons दूँगा कि आपको क्यों अपने business का trademark registration कराना चाहिए आज की इस video में हम discuss करेंगे top 10 advantages of trademark registration सो हे दोस्तो मैं हूँ नावेत मौमीन, a lawyer, writer, youtuber, fascinating speaker, legal and business consultant having more than 12 years of experience in the law field सो मीद करता हूँ आप सब fit होंगे तो के health ही सबसे बड़ी wealth है सो चलते हैं हमारे topic की तरफ लेकिन उसे पहले चैनल को subscribe जरूर कीजिए और साथी bell notification icon को भी tag कीजिए ताके मेरी हर वीडियो का notification आप तक सबसे पहले पहुचे आपके business name, sign symbol, line logo और word phrase के उपर आपका exclusive right होता है आपके अलावा इन चीजों को और कोई use नहीं कर सकता कोई copy नहीं कर सकता और आपकी permission के बगैर अगर इन सारी चीचों को कोई अगर use करता है तो आप उसके against में legal proceedings initiate कर सकते है Second है protection against infringement Infringement का मतलब है उलंगन करना इस phrase को अगर हम layman words में समझने ही कोशिश करें तो इसका मतलब यह है कि अगर आप अपने business का trademark registration जिस नाम से भी कराना चाते हैं उस नाम से अगर opposite party ने already अपना registration करा रखा है और उसकी permission के बगैर आप अगर उस नाम को use करते है तो इसका मतलब यह है कि आपने उसके right का उलंगन किया है पर इसके लिए वो आपके against में infringement का case file कर सकता है इसी तरह से आपने business का trademark registration करा रखा है और कोई opposite party आपके permission के बगैर आपका नाम use करती है तो आप भी उसके against में infringement का case file कर सकते है थर्ड है legal right to use the word TM and R आपने देखा होगा कि बहुत सारे brand के साथ में TM और R लिखा होता है तो इसका क्या मतलब है जब आप अपने trademark registration के लिए application file करते है तो आपको यह right मिलता है कि आप अपने business name के साथ में TM लिख दे और आपका जब application approved हो जाता है तो आप circle में R लिख सकते है इसका मतलब है registered तो जिस भी brand के साथ में आपको TM या R लिखा होगा दिखे तो इसका मतलब यह है कि यह brand जो है या तो application applied है या तो फिर application approved है तो ऐसे brand name को आपको copy नहीं करना है फोथ है build trust, goodwill and loyalty अगर आप अपना खुद का analysis करें तो आपको पता चलेगा कि आप कुछ brand के products यूज़ करते हैं जिसे आप किसी भी कीमत पर switch नहीं करना चाहते हैं चाहे आपको उससे better quality का product दिया जाए या उससे सस्ता product दिया जाए आप उससे switch नहीं करेंगे इसी तरह से जब हम अपने business का trademark registration कराते हैं तो over a period of time market में हमारा एक brand value create हो जाता है एक goodwill create हो जाती है वा customers के बीच में हमारा एक trust build हो जाता है और यही customer जो है over a period of time हमारे loyal customers में convert हो जाते हैं जिस तरह से आप बने होगे फिफ्थ है asset creation एक बार आपने trademark registration करा लिया उसकी validity 10 years तक होती है तो trademark registration long run में आपकी लिए asset की तरह काम करता है for example आपने business के trademark registration करा लिया और उसके पाद उस name से आपने 2-3 साल ही अपना business run किया उसके बाद आपने अपना business बंद कर दिया अब future में अगर कोई वो नाम आपका use करना चाता है तो आप उसे as an asset use कर सकते है आप या तो उस trademark को sell out कर सकते है या lease out कर सकते है या फिर उसे license out कर सकते है इस तरह से आप अपने trademark से भी कमा सकते हैं 6-6 है differentiates product trademark registration आपके goods and services product and product quality को market की भीड से अलग करता है और इसलिए आपके customers आपके product तक आसानी से पहुंच जाते है इसके अलावा trademark और logo आपके business का vision और uniqueness रिप्रेजंट करते हैं जैसे के हमने अपनी first video में बिसलरी के example देखा था 7-7 है provide status to the product trademark registration आपके product को एक status provide करता है क्योंकि एक survey में पाया गया है कि कोई भी customer किसी भी product या service को उसके brand से connect करके देखता है for example apple iphone और macbook 8-6 है low cost protection for 10 years जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक बार trademark registration कराने के बाद आपको 10 years की validity मिलती है तो trademark registration जो है वो बहुत ही cost effective process है आप किसी भी CACS या lawyer से मिलके we discuss कर सकते है number 9 है attract human resources let me ask you a question अगर मैं आपको offer दूँ कि आपको mobile hardware engineer के तौरे local market में काम करना है या फिर आप apple के साथ में काम करना चाते है तो आपका answer क्या होगा obviously आप apple के साथ में काम करना चाते है तो इसी तरह से popular brands जो है हमारे young talent को attract करता है so आज हमारा youngistan जो है वो big brand और large corporation के साथ में काम करना चाता है और इस तरह से इन large corporations के recruitment cost जो है वो बहुत कम है क्योंकि इन्हें किसी भी तरह की कोई advertisement का सहारा नहीं ले number 10 है global recognition अगर आप अपने business को international platform तक expand करना चाते है तो आप जिस भी country में जाएंगे उस country में आपको अपने business का trademark registration कराना होगा लेकिन आपको उसी वक्त कर सकते हैं जब आपने इंडिया में अपने business का trademark registration करा चुका है तो आप जब इंडिया में अपने business का trademark registration कराएंगे तो वो आपके लिए बहुत ही strong foundation के तोर पे काम करेगा उमीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको informative लगी हो आज स्वे topic से related आपका concept clear हो गया होगा अगर आपका concept clear नहीं हुआ है तो इस वीडियो को 2-3 बार गौर से देखी आपका concept clear हो जाएगा वीडियो अगर पसंद रही तो इसे like कीजे और share कीजे अपने family and friends के साथ जिने आपके इसाब से इस वीडियो की इस information की ज़वरत है और comment करके मुझे अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिए ताकि मुझे पता चले कि मैं जो इतना effort डाल रहा हूं वो fruitful है या भी futile है That's it for today, thank you for watching